हेलो फ्रेंड्स, मैं Vinay Nirbheek. फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पर स्वागत है। तो friends, RRB NTPC CBT two and group D exam date update, big breaking update. जी हाँ friends, big breaking update. Railway के साथ ही SSC Exams भी Postponed. अब कब होंगे NTPC CBT 2 and group D exam? जी हाँ फ्रेंड्स, अभी तक आप लोग को शक लग रहा था जब मैं बोल रहा था कि ये दोनों एग्ज़ाम्स अपने टाइम पे नहीं होने वाले हैं, जिसके पीछे कई सारे रीजंस थे। कोविड का रीज़न था ही, फिर इलेक्शन का रीज़न था, फिर जब ये रिजल्ट वाला इश्यू हो गया, तीसरा रीज़न यहाँ पे सामने आ गया। मतलब कई रीज़न मैं आपको यहाँ पर दिया था, बट बहुत से लोग विश्वास नहीं कर पा रहे थे। ये लोग कहते हैं हमेशा निगेटिविटी फैलाता है, एग्जाम होगा, जब इलेक्शन हो रहा है तो एग्जाम क्यों नहीं होगा। जबकि मैं कई बार इसी बात पे लगातार जोर दे रहा था कि यही सबसे मेन कारण है, इलेक्शन हो रहा है इसलिए तो एग्जाम नहीं हो पाएगा, क्योंकि इलेक्शन के टाइम क्या होता है, सब कुछ ऑलरेडी बंद हो जाता है, कहीं कोई काम नहीं होता है। तो बहुत से लोग ये बोल रहे थे कि ये तो ऑनलाइन एग्जाम है, या बाकी से क्या मतलब है, बाकी स्टाफ से क्या मतलब है। अरे भाई, चाहे ऑनलाइन हो चाहे ऑफलाइन हो, इलेक्शन के टाइम क्या होता है, कहीं भीड़ इकट्ठा करना अलाउ नहीं होता। ये बात आपको मालूम होगा, जब आचार संहिता लग जाता है तो वैसे ही कोई काम नहीं हो पाता है। और आपका एग्जाम तो एक दिन नहीं कई दिन चलने वाला है, और प्लस एकदम बिल्कुल इलेक्शन के ही डेट्स पे है, तो कैसे हो पाएगा, ये मैं शुरू से कह रहा था। और केसेस भी देख रहे हैं, कुछ जगह अभी घटते हुए दिख रहे हैं, लेकिन मैक्सिमम जगह बढ़ते हुए दिख रहे हैं। अभी अगर हम बात करें दिल्ली मुंबई के, तो यहाँ केसेस थोड़े डाउन हो रहे हैं, ठीक है। लेकिन अदर पार्ट में अपने कंट्री के, जैसे कोलकाता है या फिर अदर बंगाल का ही पार्ट है, फिर केरला है, बेंगलोर है, तो यहाँ पे क्या है, केसेस बढ़ते जा रहे हैं। तो आप थोड़ा सा कॉमन सेंस यूज़ करो। अब आप लोग क्या जवाब दोगे जब एसएससी भी अपना एग्जाम पोस्टपोन कर दिया तो? जी हाँ फ्रेंड्स, बिल्कुल ऑफिशियल, इसमें जरा सा फेक नहीं है, बिल्कुल ऑफिशियल एसएससी अपना एग्जाम पोस्टपोन कर चुका है। तो अब आप क्या कहेंगे? अब वो लोग जो लॉजिक दे रहे थे, ये किसी यूट्यूबर ने बात उठाया था शायद कि जब एग्जाम, जब चुनाव हो रहा है तो एग्जाम भी होगा। आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं कहाँ से आखिर लोग बात शुरू किए थे आप लोग, जबकि मैं आप लोग से बार बार कह रहा था कि आप लोग एक बार कॉन्स्टिट्यूशन पढ़िए। ये कॉन्स्टिट्यूशन के ही तहत हो रहा है कि इलेक्शन नहीं रुक सकता है, लेकिन एग्जाम जरूर रुक जाएगा, और एग्जाम कभी इलेक्शन के साथ नहीं हो सकता है। लेकिन पता नहीं कोई फर्जी यूट्यूबर बोल दिया कि जब इलेक्शन हो रहा है तो एग्जाम भी होगा, क्योंकि इफेक्ट पड़ेगा गवर्नमेंट पे, ये वो तमाम तरह की बातें की जा रही थी। जबकि मैं आपसे डायरेक्ट कहा था कि इफेक्ट पड़ने की वजह से अभी तक बस नोटिस नहीं दिया जा रहा, लेकिन एग्जाम तो बिल्कुल नहीं हो पाएगा, इम्पॉसिबल है, क्योंकि आज तक कभी नहीं हुआ अपने इंडिया में कि इलेक्शन के साथ कहीं कोई एग्जाम हो। यहाँ तक कि बोर्ड एग्जाम तक नहीं होते हैं, रुक जाते हैं। तो आप लोग का ये railway एग्जाम कौन सी बड़ी बात है? जब SSC Exam कई बार रुक गया है तो आपका railway एग्जाम कौन सी बड़ी बात है? मैं अभी एग्जाम्पल दिया भी था अपने पिछले कई वीडियोस में कि जब बंगाल का इलेक्शन चल रहा था तो वहाँ पे एसएससी के एग्जाम को रोक दिया गया था, बाकी स्टेट्स में अपने एग्जाम को कराया था एसएससी ने, तो भी आप लोग को समझ में नहीं आया मैं क्या कह रहा हूँ। जब एसएससी जितना बड़ा कमीशन ने अपने एग्जाम को रोक दिया उस स्टेट में जहाँ पर इलेक्शन हो रहा था, तो railway की क्या औकात है, आप समझ सकते हैं। railway का तो कोई फिक्स कैलेंडर भी नहीं होता है, कोई फिक्स शेड्यूल भी नहीं होता, कहीं भी कुछ भी फिक्स नहीं होता है। railway अगर 10 साल बाद भी एग्जाम कराए तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, railway कोई बोलने वाला नहीं है।
Railway की कोई जिम्मेदारी नहीं है। लेकिन एसएससी, यूपीएससी ये सब एग्जाम्स में ऐसा कुछ नहीं होता है, इनका एक फिक्स कैलेंडर होता है, मैं बार बार कहता हूँ। और कुछ पागल यूट्यूबर्स railway कैलेंडर की भी डिमांड कर रहे थे, जो कि मैं कई बार कह चुका हूँ कि railway कभी कैलेंडर जारी नहीं करता है। Railway के रूल्स में ये चीज़ नहीं है कि वो कैलेंडर जारी करे। और वैसे भी कैलेंडर जारी करे तो किस चीज़ का जारी करे, जब उसके पास कोई एग्जाम ही नहीं कराने का। कैलेंडर वो लोग जारी करते हैं, वो ऑर्गेनाइजेशन जारी करते हैं, वो कमीशन जारी करते हैं जिनको हर साल पाँच छः एग्जाम कराने होते हैं और हर साल फिक्स होता है, तो उन्हें कैलेंडर जारी करना कंपलसरी होता है। जैसे अभी कहें यूपीपीएससी इसका कैलेंडर आने वाला है एक हफ्ते के अंदर, और फिर आप लोग कहेंगे कि पहले से न्यूज़ कैसे बता देते हो। तो फ्रेंड्स जब कंफर्म रहता है तभी मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि आज मान लीजिए सत्रह तारीख है तो एक हफ्ता नहीं कह सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। <coughs> मैं यही कहूँगा मैक्सिमम इस मंथ के एंड तक यूपीपीएससी का कैलेंडर जारी हो जाएगा। अब कहेंगे वो क्यों कैलेंडर जारी कर रहा है, वो इसलिए कैलेंडर जारी कर रहा है फ्रेंड्स, वो हर साल करता है क्योंकि हर साल उसके कुछ ना कुछ एग्जाम्स रहते ही रहते हैं और वो फिक्स उन्हें कराना ही कराना होता है। बट railway में ऐसा कुछ नहीं होता है, इसलिए railway कभी कैलेंडर जारी नहीं करता है। अब आप लोग ये पूछेंगे कौन सा एग्जाम पोस्टपोन हुआ, दिखाओ क्यों ऐसे बोल रहे हो, तो ये भी देख लेते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पे देख लीजिए, मेन रीजन इलेक्शन ही है, जैसा कि मैं आपको शुरू से कह रहा था कि इलेक्शन में कभी भी एग्जाम्स नहीं हो सकते हैं। ये देखिए important notice, selection post examinations phase nine two thousand twenty one, ठीक है, क्या लिखा हुआ है, due to announcement of general elections legislative assembly in five states the commission has decided to postpone the selection post examinations phase nine two thousand twenty one scheduled from second February two thousand twenty two tenth February two thousand twenty two for the candidates who have been allotted examination centers in the states of Uttar Pradesh, Uttarakhand and Punjab. अब यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे कोविड का कोई रीज़न नहीं दिया गया है। अभी तक जितने एग्जाम्स हुए थे कोविड के वजह से पोस्टपोन हुए थे, जो भी पोस्टपोन हुए थे। लेकिन यहाँ पे देख लीजिए मैं क्या बोला था, कोविड तो है ही है, उसमें कोई डाउट नहीं है। अब तो इलेक्शन आ गया है, अब तो बिल्कुल वो भी डाउट खत्म हो गया पोस्टपोनमेंट का, क्योंकि इलेक्शन के टाइम कभी भी कोई एग्जाम नहीं होता है। और जब पाँच पाँच राज्यों में इलेक्शन हो रहे हैं तो फिर पाँच राज्यों में एग्जाम कैसे होगा। अगर हम मान लेते हैं अदर जगह एग्जाम करा भी देते हैं, बट इतने स्टेट्स में एग्जाम नहीं करा सकते हैं। लेकिन ऐसा हौसला, ऐसा मतलब पावर केवल एसएससी के ही पास है कि वो केवल पांच राज्य में ही अपने एग्जाम को रोक रहा है, बाकी जगह नहीं रोक रहा है। लेकिन railway कभी ऐसा नहीं करेगा, क्योंकि railway के पास मैन पावर की कमी है। बस देखा जाता है railway बहुत बड़ा है, लेकिन ये काम railway को इतना आसान नहीं है कि केवल दो स्टेट में पोस्टपोन कर दे, बाकी स्टेट में एग्जाम करा दे और बाद में कराएगा, क्योंकि railway जितना बड़ा कंजूस कोई नहीं है, वो दोबारा एग्जाम नहीं कराएगा, दोबारा पेपर सेट नहीं करेगा। इसलिए सभी लोग का पोस्टपोन होगा, केवल स्टेट वाइज नहीं पोस्टपोन होगा। क्योंकि railway का क्या होता है, railway के जैसे एग्जाम जो यहाँ कंबाइंड हो रहे हैं, लेकिन एसएससी का क्या होता है, पेपर तो कंबाइंड बनता है, फिर भी उसका जोन बना हुआ है, आपको मालूम होगा northern region, central region, eastern region, ठीक है। Railway में भी है, railway तो बीस बोर्ड है लगभग, ठीक है, आरआरबी में बात करें तो उन्नीस है, ठीक। तो यहाँ पे क्या है कि Railway लेकिन ऐसा कभी नहीं करता है। आपको मालूम है जब से ऑनलाइन एग्जाम हुआ तब से railway कंबाइंड एग्जाम करा रहा है अपना, और जब कंबाइंड एग्जाम करा रहा है तो समझ रहे हैं कि railway अलग अलग पेपर नहीं बना सकता है। पहले जब ऑफलाइन एग्जाम होता था तो कंबाइंड एग्जाम नहीं होता था, अलग अलग डेट पे नोटिफिकेशन आता था, अलग अलग डेट पे एग्जाम, सब कुछ अलग अलग होता था। बट यहाँ पे ऐसा नहीं है, यहाँ पे सब कुछ एक साथ हो रहा है। इसलिए ये केवल स्टेट्स में, इन्हीं स्टेट्स में केवल नहीं पोस्टपोन करेंगे, ये पोस्टपोन करेंगे तो पूरा करेंगे, जिसके बारे में आपको कन्फर्मली कई बार बता चुका हूँ, लगभग डेली बताता ही हुए बात कि एग्जाम नहीं होगा अपने टाइम पर, ठीक है। अब आपके सामने है, अब आप लोग क्या कहेंगे, अब आप लोग इलेक्शन से कंपेयर करके देख लीजिए। जब एसएससी जैसा मतलब कमीशन जो है हार मान के इलेक्शन के आगे, तो railway क्या चीज़ है जो कि railway का कोई फिक्स मतलब क्राइटेरिया नहीं होता है। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, Uttar Pradesh, Uttarakhand and Punjab, fresh dates of examination for the affected candidates will be announced in due course. यहाँ पे आप समझ रहे हैं ये लोग अभी फिक्स डेट भी नहीं दे पा रहे हैं, फ्रेश डेट भी नहीं दे पा रहे हैं। क्यों नहीं दे पा रहे हैं, इसका रीज़न ये है इन्हें अपने टीसीएस से, अपने एग्जाम कंडक्ट एजेंसी से डेट वगैरह लेना पड़ेगा, इसलिए अभी ये डेट नहीं दे पा रहे हैं। और प्लस कोविड का भी सिचुएशन है, तो यही कारण है कि ये तो पोस्टपोन केवल तीन स्टेट में कर रहे हैं। लेकिन क्या होगा मामला, मामला ये है अगर कोविड सिचुएशन बिगड़ जाता है तो फिर इसलिए लोग अभी कोई डेट नहीं दे रहे हैं, इसलिए अभी आगे देखिए ये कब डेट देते हैं कब डेट नहीं देते, अभी कोई नहीं जानता है, ठीक है। आगे लिखा हुआ है selection post examinations phase nine 2021 will be conducted as per schedule, that is from second February 2022 to ten, sorry हाँ second February 2022 to ten February 2022 in all other states. अभी कहा जा रहा है कि इन तीन स्टेट्स में तो हम पोस्टपोन कर रहे हैं, लेकिन अदर स्टेट्स में अपने शेड्यूल के अकॉर्डिंग ही एग्जाम होंगे, यानी कि सेकंड से टेन के बीच ही होंगे। आप लोग कहेंगे railway कहाँ पोस्टपोन किया है, तो फ्रेंड्स railway के बारे में तो मैं पहले ही बोल चुका हूँ कि railway अपना एग्जाम पोस्टपोन कर चुका है, बस अभी नोटिस नहीं दे रहा है। नोटिस इसलिए नहीं दे रहा है क्योंकि अभी वो और डेट इंतजार कर रहा है, थोड़ा इलेक्शन के और नज़दीक हो जाए, यानी कि थोड़ा सा माहौल बन जाए, तो फिर उसके बाद क्या होगा, वो अपना नोटिस दे देगा, जिसके बारे में शुरू से कह रहा हूँ। और अभी आप जान रहे हैं अभी रिजल्ट का भी इशू खड़ा हो चुका है, तो जब तक रिवाइज नहीं होगा रिजल्ट वैसे भी कुछ हो नहीं सकता है, ठीक है। इसमें तय है कि रिजल्ट रिवाइज होना ही होना है, इसमें एक परसेंट का भी डाउट नहीं है, क्योंकि बहुत सारे प्रूफ जो है railway के खिलाफ मिल चुके हैं। अगर railway ऐसे प्रोटेस्ट से नहीं मानता है तो फिर लड़के कोर्ट जाएंगे, इसमें कोई डाउट नहीं है। और एग्जाम भी अभी नहीं होने वाला है, इसमें भी कोई डाउट नहीं है, चाहे कुछ भी आप लोग कह लीजिए। अभी बहुत से लोगों को विश्वास नहीं होगा, अभी भी लोग वही राग अलापेंगे कि इलेक्शन हो रहा है तो एग्जाम क्यों नहीं। अरे भाई मेन रीज़न तो वही है, इलेक्शन ही मेन रीज़न है, इसी वजह से इलेक्शन, इसी वजह से एग्जाम आपका नहीं हो पाएगा, क्योंकि इलेक्शन के साथ एग्जाम कभी नहीं होता है। और मैं पहले भी एग्जाम्पल दे चुका हूँ एसएससी वाला कि 2020 में ऐसा ही हुआ था, बंगाल में इलेक्शन चल रहा था, एसएससी एग्जाम्स को रोक दिया गया था। वो बात मैं आपको दो तीन बार बताया हूँ, अगर उसके बाद ना समझ में आए तो अब तो सामने मेन रीज़न आ चुका है, मतलब सामने एकदम फ्रेश रीज़न आ चुका है। अगर इसके बाद भी आपका दिमाग नहीं खुलता है, आंखें नहीं खुलती हैं, तो फिर आपको जो सोचना है वो सोच सकते हैं, क्योंकि यूट्यूबर्स तो आपको भ्रम में डालते रहेंगे, उन्हें कोर्स बेचना है, ठीक है। लेकिन मैं हमेशा सच्चाई दिखाने का प्रयास करता हूं कि आपके एग्जाम अभी इधर नहीं होने वाले हैं। पहले तो सबसे पहले आपका रिजल्ट रिवाइज होगा, रिजल्ट रिवाइज होने के बाद कहीं कुछ डेट के बारे में सोचा जाएगा, ठीक है। लेकिन उस रिजल्ट से ग्रुप डी का कोई रिलेशन नहीं है। ग्रुप डी एग्जाम को अगर बाद में टाइम मिल जाता है तो ग्रुप डी एग्जाम कराया जा सकता है, लेकिन वो भी ट्वेंटी थर्ड फरवरी से नहीं हो सकता है, क्योंकि एग्जैक्टली ट्वेंटी थर्ड को ही शायद और इलेक्शन भी है यूपी में, ठीक है। तो और जो कोविड चल रहा है अभी चल ही रहा है, कोविड डाउन होने के चांसेस लग रहे हैं, मार्च तक हो पाएंगे ऐसा देखने में लग रहा है सिचुएशन, क्योंकि दिल्ली मुंबई में डाउन होने लगा है, बाकी अदर पार्ट में अपने कंट्री के देखा जाए तो अभी डाउन नहीं हो रहा है, अभी अपवर्ड ही बढ़ता जा रहा है। तो फ्रेंड्स मैं आपसे यही कहूँगा, अगर अभी विश्वास नहीं है तो ये आपकी सोच पर निर्भर करता है कि कौन सही है कौन गलत है, लेकिन मैं आप लोग के बहकावे में आके मैं झूठा वादा नहीं कर सकता हूँ कि हाँ एग्जाम इसी टाइम पे हो जाएगा, क्योंकि मुझे कोई कोर्स नहीं बेचना है, ठीक है। तो अभी के लिए बस इतना ही। Thank you. जय हिंद, जय भारत।